नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के वीडियो में। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे पीएफ अकाउंट की ऐसी कोई जानकारी जिसे हम ऑनलाइन सही नहीं करवा सकते, उस जानकारी को सही करवाने के लिए हमें ऑफलाइन फॉर्म भरना होता है, जिस फॉर्म का नाम है JOINT DECLARATION FORM। लेकिन बात यहीं पर ख़त्म नहीं हो जाती, क्योंकि इस फॉर्म को भरकर हमें पीएफ ऑफिस में जमा करना होता है, तब कहीं जाकर हमारे पीएफ अकाउंट की गलत जानकारी सही हो पाती है। तो इसी से जुड़े कुछ सवाल है। पहला सवाल है कि JOINT DECLARATION FORM को किस पीएफ ऑफिस में जमा करना होता है, और दूसरा सवाल है कि पीएफ ऑफिस तक अगर खुद पीएफ मेंबर्स नहीं जा सकता, वो किसी भी कारण से हो सकता है कि पीएफ ऑफिस कहीं दूर हो, जिस वजह से पीएफ मेंबर्स वहाँ तक नहीं जा सकता और उस फॉर्म को जमा नहीं कर सकता, तो ऐसे में वो फॉर्म कैसे जमा कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इन दोनों सवालों के जवाब दूंगा। अगर आपके भी JOINT DECLARATION FORM से जुड़ी ऐसी ही कोई प्रॉब्लम है तो आपको इस वीडियो में इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जरूर मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि Epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ जानकारी दे देता हूं कि JOINT DECLARATION FORM को पीएफ ऑफिस में जमा करने से पहले आपको इस फॉर्म को गूगल से डाउनलोड कर लेना है, फिर इसका प्रिंट निकलवा लेना है, उसके बाद में इस फॉर्म को इन हैंड भरना है। इन हैंड भरने के बाद में इस फॉर्म के साथ में आपको कोई डॉक्यूमेंट लगाना है, फिर इस फॉर्म पर आपके साइन और कंपनी के सील साइन करवाने होंगे। तो हो सकता है कि आप में से कुछ के मन में ये तीन सवाल आए होंगे कि इस फॉर्म को कैसे डाउनलोड करना है, कैसे भरना है और फिर कैसे कंपनी के सील साइन करवाने हैं। तो चिंता मत कीजिए, आपको इन तीनों सवालों के जवाब भी इसी वीडियो में मिलेंगे। इस फॉर्म को डाउनलोड करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा, उस लिंक के माध्यम से आप इस फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। और रही बात इस फॉर्म को भरने की और इस फॉर्म पर कंपनी के सील साइन करवाने की, तो इसके लिए मैंने पहले ही कुछ वीडियो बना दिए हैं। ऊपर आई बटन पर आपको एक लिंक मिल जाएगा। JOINT DECLARATION FORM के बारे में मैंने पहले ही एक प्लेलिस्ट बना दी है, उस प्लेलिस्ट में आपको वो वीडियो मिल जाएंगे। तो बात करते हैं पहले सवाल के बारे में कि JOINT DECLARATION FORM को कौन से पीएफ ऑफिस में जमा करना है। तो इस सवाल का जवाब ये है कि आपको JOINT DECLARATION FORM को आपके रीजनल पीएफ ऑफिस में ही जमा करना है। अब ये रीजनल पीएफ ऑफिस क्या होता है, तो जिस पीएफ ऑफिस में आपका पीएफ अकाउंट होगा या आपकी कंपनी जिस पीएफ ऑफिस में रजिस्टर्ड होगी वो आपका रीजनल पीएफ ऑफिस कहलाता है। कुछ पीएफ मेंबर सोचते हैं कि हमारे शहर में हमारे घर के पास जो पीएफ ऑफिस है उसी पीएफ ऑफिस में हम इस फॉर्म को जमा कर सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। आपको इस फॉर्म को आपके रीजनल पीएफ ऑफिस में ही जमा करना है। अब हो सकता है कि आप जिस शहर में रहते हैं उस शहर में पीएफ ऑफिस तो है, लेकिन हो सकता है कि वो आपका रीजनल पीएफ ऑफिस ना हो। काफ़ी सारे पीएफ मेंबर्स का जो रीजनल पीएफ ऑफिस होता है वो किसी और सिटी या किसी और स्टेट में होता है। तो आपको आपके नज़दीकी पीएफ ऑफिस में ये फॉर्म जमा नहीं करना है। पहले आपको ये पता करना है कि आपका रीजनल पीएफ ऑफिस कौन सा है। तो आपका रीजनल पीएफ ऑफिस कौन सा है इसका पता लगाने के लिए दो तरीके हैं। पहला तो ये कि आप अपनी कंपनी के एचआर से पूछ सकते हैं कि आपका रीजनल पीएफ ऑफिस कौन सा है। लेकिन अगर आपकी कंपनी नहीं बताती है या फिर आप जॉब छोड़ चुके हैं तो आप ऑनलाइन भी पता लगा सकते हैं कि आपका रीजनल पीएफ ऑफिस कौन सा है। ऑनलाइन रीजनल पीएफ ऑफिस का पता निकालने के लिए, उसका एड्रेस पता करने के लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है।
उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। तो जैसे ही आपको आपके रीजनल पीएफ ऑफिस का पता लग जाता है, आप उस पीएफ ऑफिस में इस फॉर्म को जमा कर सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरे सवाल के बारे में कि अगर रीजनल पीएफ ऑफिस दूर है या किसी कारणवश रीजनल पीएफ ऑफिस तक नहीं जा सकते तो ऐसी कंडीशन में इस फॉर्म को कैसे जमा कर सकते हैं। तो यहाँ पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपका रीजनल पीएफ ऑफिस नज़दीक है, आप जा सकते हैं, तो आप खुद जाकर इस फॉर्म को जमा करें। लेकिन अगर ऐसा नहीं है, आप नहीं जा सकते, आपका रीजनल पीएफ ऑफिस दूर है, तो इस फॉर्म को जमा करने के तीन रास्ते हैं। JOINT DECLARATION FORM को जमा करने का पहला रास्ता है कि अगर आप अभी जॉब कर रहे हैं तो इस फॉर्म को भरकर आप अपने एम्प्लॉयर को ही दे दें, आपका एम्प्लॉयर भी इस फॉर्म को जमा कर सकता है। मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है और काफ़ी पीएफ मेंबर से ये मैंने सुना भी है कि एम्प्लॉयर भी JOINT DECLARATION FORM को रीजनल पीएफ ऑफिस में जमा कर देते हैं। दूसरा रास्ता है कि आपका रीजनल पीएफ ऑफिस जिस शहर में है, अगर वहाँ पर आपका मित्र, परिचित या रिश्तेदार रहता है या फिर उस शहर में उसका आना जाना होता है तो आप उसके जरिए भी इस फॉर्म को जमा करवा सकते हैं। तीसरा रास्ता है कि आप इस फॉर्म को कुरियर कर सकते हैं। कुरियर के माध्यम से भी आप इस फॉर्म को अपने रीजनल पीएफ ऑफिस में जमा करवा सकते हैं। देखिए, इसी वीडियो में मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि आप ऑनलाइन अपने रीजनल पीएफ ऑफिस का एड्रेस पता कर सकते हैं। तो जो एड्रेस आपको मिलेगा आप उस एड्रेस पर इस फॉर्म को कुरियर कर दीजिए, आपका फॉर्म जमा हो जाएगा। तो इस वीडियो में हमने जाना कि JOINT DECLARATION FORM को कहाँ जमा करना है, कैसे जमा करना है। अगली वीडियो में हम जानेंगे कि JOINT DECLARATION FORM को हम कैसे ट्रैक कर सकते हैं या फिर हम कैसे पता लगा सकते हैं कि JOINT DECLARATION FORM की मदद से हमारे पीएफ अकाउंट में करेक्शन हुआ है या नहीं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि JOINT DECLARATION FORM से जुड़े इन दोनों सवालों के जवाब मैं आपको आसानी से समझा पाया हूं। लेकिन अगर JOINT DECLARATION FORM से जुड़े आपके और भी कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक जरूर करें, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें, क्योंकि Epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।